हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है Atmix में। Dog vs dog की सीरीज़ में हम आज तीन डॉग ब्रीड के बारे में बताने वाले हैं, यानी तीन डॉग ब्रीड को हम compare करने वाले हैं। मैंने काफ़ी लोगों को देखा है जो कि कंफ्यूज हो जाते हैं इन तीनों डॉग ब्रीड में, अगर नए होते हैं तो, कि मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि कौन सा लूँ सर बताइए। तो आज की वीडियो इसी पे होने वाली है, सारी डिटेल आपको मिलेगी, आपको इन दो तीनों डॉग ब्रीड के बारे में काफ़ी कुछ जानने मिलेगा, तो वीडियो पूरी देखना। ये तीनों डॉग ब्रीड है German shepherd versus Labrador versus Rottweiler. ये तीनों ही डॉग ब्रीड को हम compare करेंगे कि आपकी लाइफस्टाइल के हिसाब से, पैसों के हिसाब से कौन सा आपके लिए बेटर रहेगा। तो वीडियो को अभी एक लाइक कर दीजिए, कमेंट में लिख दीजिए कि आप कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अब सबसे बड़ा सवाल आता है कि अगर आप इन तीनों में से डॉग ब्रीड लें तो अगर आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं है, फर्स्ट टाइम ओनर हो, तो इन तीनों डॉग ब्रीड में से German shepherd versus Labrador versus Rottweiler, इनमें से कौन सा आपके लिए सही रहेगा। तो इस मामले में अगर आप एक न्यू ओनर हो, आपको ज़्यादा डॉग ब्रीड के बारे में पता नहीं है, कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं है, तो आप बिना सोचे समझे लैब्राडोर के साथ जा सकते हो इन तीनों में से। Labrador retriever, इन डॉग ब्रीड के बारे में आपने सुना होगा। ये तीनों डॉग ब्रीड जो आज compare कर रहे हैं उनमें से ये Labrador retriever सबसे फ्रेंडलीएस्ट है। ये dog breed one of the friendliest dog breed में से भी एक है, जो बेबीज़ के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ या फिर जो भी आसपास के लोग हैं उनके साथ काफ़ी जल्दी घुल मिल जाता है। ये काफ़ी फ्रेंडली नेचर के होते हैं, एक फ्रेंडली डॉग ब्रीड ही आप इन्हें कह सकते हो। काफ़ी इंटेलिजेंट भी होते हैं। तो अगर आप फर्स्ट टाइम ओनर हो तो इन तीनों में से आप जा सकते हो। सबसे पहली चॉइस, अगर आपको कुछ भी पता नहीं डॉग ब्रीड के बारे में, एक्सपीरियंस नहीं है, तो आप Labrador retriever के साथ जा सकते हो। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि मेरे को एक गार्ड डॉग टाइप में चाहिए जो German shepherd या Rottweiler में से होना चाहिए और मुझे थोड़ा एक्सपीरियंस भी है, मैं ट्रेन करना जानता हूँ डॉग ब्रीड को, तो आप इनमें से German shepherd के साथ जा सकते हैं। ये Rottweiler और German shepherd में German shepherd स्लाइटली थोड़ा इजी टू आप कंट्रोल कर सकते हो, क्योंकि आजकल इनको एज अ फैमिली मेम्बर भी ज़्यादातर रखा जा रहा है। नंबर टू, आपकी लाइफस्टाइल के हिसाब से आपके लिए कौन सा डॉग ब्रीड अच्छा रहेगा। तो लाइफस्टाइल्स में काफ़ी सारे फैक्टर्स आ जाते हैं। इसके लिए एक वीडियो है how to choose a puppy, वो आप देख लेंगे तो काफ़ी क्लियरिटी मिल जाएगी। तो भी इसमें मैं बताने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले लाइफस्टाइल में आपको आपकी मनी मैनेजमेंट देखना पड़ता है, आपका हाउस देखना पड़ता है, आप वर्क कैसा करते हो वो देखना पड़ता है। ये सब चीज़ें आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट आ जाती है। जैसे कि अगर आपके पास जो है इनकम आपकी कम हो तो आपको डॉग ब्रीड जो है उस टाइप से लेना पड़ता है, क्योंकि कुछ डॉग ब्रीड को जो है खाना का जो खर्चा है या फिर शेडिंग का या फिर ग्रूमिंग का जो है खर्चा काफ़ी ज़्यादा आता है, तो उन डॉग ब्रीड को आपको सिलेक्ट करना होगा आपके हिसाब से। तो इन तीनों में से ये तीनों ही डॉग ब्रीड मिड रेंज के हैं, इसलिए आपको जो है मिनिमम खर्चा लगेगा, इनको ज़्यादा खर्चा नहीं होगा, यानी एक्सपेंसिव डॉग ब्रीड नहीं है ये। ये आपको जो है आप नॉर्मली प्राइस में भी इन्हें खाना खिलाते हो, घर का खाना भी देते हो, तो उनमें भी ये रह सकते हैं। लेकिन इसमें से जो Rottweiler German shepherd है, इनमें आपको थोड़ा और ज़्यादा खाना या फिर थोड़ी और ज़्यादा जो है प्रोटीन्स, नॉन वेज, इन सब की ज़रूरत पड़ सकती है लैब्राडोर के मुकाबले में। अब बात करते हैं इनमें से कौन सा बेटर गार्ड डॉग है।
तो guard dog के मामले में इसमें जैसे मैंने बताया Labrador जो है friendly dog breed है, वो Rottweiler और German shepherd जैसा नहीं है कि गार्डिंग स्किल्स उनमें देखी जाती है ज़्यादातर। ये डॉग breed जो है Labrador वो स्ट्रेंजर्स के साथ सोशलाइज हो जाते हैं। तो इस मामले में
Rottweiler और German shepherd पॉइंट ले जाते हैं।
ये दोनों ही डॉग breed काफ़ी अच्छे guard dog होते हैं, आपकी गार्डिंग के लिए कुछ भी करते हैं, काफ़ी ज़्यादा आपके लिए प्रोटेक्टिव रहते हैं, सस्पिशियस एक्टिविटी देखते हैं तो तुरंत बाग या अटैक भी कर सकते हैं आपके लिए। अब ये दो पॉइंट इंपॉर्टेंट थे वो आ जाते हैं, साथ साथ हिस्ट्री की भी बात काफ़ी इंपॉर्टेंट आ जाती है। इन डॉग breed के बारे में आपको जानकारी होगी, इससे आपको सिलेक्ट करने में काफ़ी इन्फॉर्मेशन होगी। तो मैं आपको जो है इन डॉग breed की हिस्ट्री के बारे में और ओरिजिन्स के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले आता है German shepherd. German shepherd का ओरिजिन जर्मनी से है। ये dog breed as a guard dog breed use किए जाते थे पहले से ही। ये डॉग breed काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, इसलिए इनका डॉग breed का यूज़ मिलिट्री में, आर्मी में, search and rescue mission, drug detection, ऐसे कई सारे अलग अलग टास्कों में इन डॉग breed को यूज़ किया जाता है। और गार्डिंग से मेरा मतलब ये शीप हर्डिंग के लिए पहले यूज़ किए जाते हैं, यानी भेड़ बकरों गायों को चराने के लिए इन डॉग breed को यूज़ किया जाता है, इसलिए ये डॉग breed जो है हर्डिंग ग्रुप से भी बिलोंग करते हैं। Labrador retriever, इन डॉग breed का ओरिजिन न्यू फाउंडलैंड से है। ये dog breed as a retriever की तरह यूज़ किए जाते थे, यानी जब फिशरमैन फिशिंग करे या फिर कोई एनिमल को हंट करे तो ये डॉग breed जाके उसे रिट्रीव करके ले आते थे, जैसे डक हो गया, फिश हो गया, तो ये इन्हें इसलिए रिट्रीवर्स कहा जाता है। बात करूँ Rottweiler की तो ये डॉग breed का भी ओरिजिन जर्मनी से है। इनको डॉग breed को काफ़ी ज़्यादा जो है गार्डिंग के लिए यूज़ किया जाता है। ये डॉग breed भी अलग अलग टास्क में मिलिट्री की के नाइन यूनिट में भी यूज़ किए जाते हैं। Search and rescue mission, drug detection mission में भी इन डॉग breed का यूज़ किया जाता है। चलिए जानते हैं ग्रूमिंग में इन डॉग breed के साथ आपको क्या क्या बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। तो ग्रूमिंग की मैं बात करूँ तो ग्रूमिंग में आपको जो है ये दोनों ही डॉग breed German shepherd और Labrador retriever पे ज़्यादा ध्यान देना होगा। इन डॉग breed का जो है शेडिंग सीज़न आता है तब आपको हेयर्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आपको ऐसी डॉग breed पसंद नहीं है जिनके हेयर्स ज़्यादा दिखने को मिले, घर में हेयर्स पसंद नहीं है, तो कोई और डॉग breed के साथ आप जा सकते हो। लेकिन इन दोनों ही डॉग breed के शेडिंग सीज़न में हेयर्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे और नॉर्मल भी थोड़े बहुत देखने को मिलते हैं। इसलिए आपको इनकी दिन में एक बार ब्रशिंग भी करनी होगी, जिससे कि जो इनके कुछ हेयर्स निकले हुए होते हैं ऊपर रह जाते हैं वो निकल जाएंगे, कोट अच्छा रहेगा। अगर आप हेयर्स की बात करें तो Rottweiler में आपको ऐसे इनके जैसे इतने हेयर फॉल प्रॉब्लम या फिर शेडिंग सीज़न ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि इनका जो है शॉर्ट कोट होता है। बात करें हम टेम्परामेंट्स की तो ये तीनों ही dog breed smart, alert, intelligent, loyal, friendly होते हैं। ये तीनों ही डॉग breed अपने ओनर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा लॉयल रहते हैं, इसलिए इंडियन में यानी इंडिया में इनको काफ़ी ज़्यादा एडॉप्ट भी किया जाता है। ये काफ़ी पॉपुलर भी है।
अगर बात करें इनको आइडेंटिफाई कैसे करें तो इसके लिए आपको एक प्योरिटी की वीडियोस आती है, वो देख सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन में या फिर जो है आई कार्ड में दे दूँगा, या फिर नॉर्मली जो है आप अगर देख के नॉर्मली जो जिससे आपको एग्जैक्ट तो नहीं लेकिन पता चल जाएगा कि हाँ ये Labrador हो सकता है। जैसे कि इनके फोल्डेड ईयर्स होते हैं, इनकी जो है जो टेल होती है वो कभी भी कर्व नहीं होती, यानी पूरी तरह से घूमी रिंग शेप में नहीं होती, नॉर्मल कर्व आपको देखने को मिल सकते हैं। German shepherd में आप देख सकते हो उनके ईयर स्टैंड होते हैं, जो है इनका कोट कलर्स आते हैं उनमें ही ये देखने को मिलते हैं। कुछ ऐसा नहीं कि कोई भी कोट कलर में मिल गया, ऑरेंज हो गया, ऐसे सब में नहीं मिलते। ब्लैक एंड टैन इसमें आपको ज़्यादातर देखने को मिलता है। चलिए बात करते हैं इन डॉग ब्रीड की एक्सरसाइज और ट्रेनिंग की। एक्सरसाइज के मामले में ये दोनों ही डॉग ब्रीड को एक्सरसाइज की ज़रूरत होगी ज़्यादा, Rottweiler और German shepherd को। बात करूँ एक्सरसाइज नॉर्मली Labrador को भी ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन ये Rottweiler और German shepherd के मुकाबले में कम। ये तो तीनों ही डॉग ब्रीड को आपको रेगुलर एक्सरसाइज देनी पड़ेगी, 15 से 20 मिनट की वॉक। और अगर आपके डॉग ब्रीड जो है Rottweiler या फिर German shepherd हो तो 25 से 30 मिनट या फिर ज़्यादा भी हो सकता है, क्योंकि ये डॉग ब्रीड जो है एनर्जी इनकी रिलीज़ करने के लिए कुछ चाहिए होता है, वरना ये घर पे कुछ ना कुछ बाइट भी कर सकते हैं। बात करें ट्रेनिंग, तो ट्रेनिंग भी आपको बचपन से ही स्टार्ट कर देनी है तीनों ही डॉग ब्रीड की। इनमें से जो Rottweiler और German shepherd में भी एग्रेसिव काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं, क्योंकि ये डॉग ब्रीड एक गार्ड टाइप में आते हैं, जल्दी से सोशलाइज नहीं होते Labrador के तरह, इसलिए इन डॉग ब्रीड की ट्रेनिंग पे आपको ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि ये डॉग ब्रीड एग्रेसिव भी बन सकते हैं। इसलिए बचपन से इनको ट्रेन करें। और साथ साथ socialization की भी बात कर लूँ मैं तो socialization भी बचपन से कराएं। इससे ये होगा कि आगे चल के ये बात मानेंगे किसी और पेट के साथ, एनिमल्स के साथ और आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ भी अच्छे से रहेंगे। अगर बात करूँ socialization में तो जो है Labrador आगे रहेगा। बात करूँ मैं इनकी जो एक्सरसाइज में तो आपको Labrador को कम देनी पड़ेगी इन दोनों के मुकाबले में। प्राइस की मैं बात करूँ तो ये तीनों ही डॉग ब्रीड इंडिया में आपको इजीली अवेलेबल होंगे, लेकिन अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग प्राइस हो सकती है। क्वालिटी के हिसाब से बढ़ती है कभी काफ़ी बार प्राइस, तो वो आपको देख लेना है। तो भी एक पर्टिकुलर रेंज में आपको नॉर्मली देखने को मिलता है। Labrador आपको मिल जाएगा 10 से लेके 18 या 15 हज़ार तक एक नॉर्मल क्वालिटी में, साथ साथ अच्छी क्वालिटी का भी मिल सकता है अगर आप पंजाब इस साइड में रहते हो तो। बात करूँ मैं Rottweiler की तो ये डॉग ब्रीड भी आपको 10 से लेके 18 हज़ार के बीच में आराम से मिल जाएगा। बात करूँ German shepherd की तो ये डॉग ब्रीड भी आपको 9 या 10 हज़ार से लेके इसकी प्राइस भी 18-20 तक जा सकती है। तो दोस्तों ये थी इन डॉग ब्रीड के बारे में इन्फॉर्मेशन। आशा करता हूँ आपको काफ़ी कुछ जानने मिला होगा इन डॉग ब्रीड के बारे में, काफ़ी कुछ पता चला होगा, और अगर आप लेने की सोच रहे हो तो बहुत हेल्पफुल रही होगी आपको वीडियो। वीडियो को अभी एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।